ये है महाराजा अग्रसेन चौक। ये देखिए नंदी महाराज।
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as
नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। कैसे हैं आप? आशा करती हूँ आप बहुत अच्छे होंगे। तो गाइज आज हम लोग आ रखे हैं ख्वाजा खिर्ज टॉम्बो में, जैसे कि आप मेरे पीछे देख रहे हैं।
नहीं,
देखिए सोनीपत में है ये, और मैं आपको दिखाती हूँ कैसा है। आइए गाइज, वो देखिए उस साइड में तालाब है, वहाँ पे भैंसें नहा रही हैं और देखिए भाग भी रही हैं, आपको दिखाई दे रहा होगा।
बर्गर का पेड़ भी है।
उस साइड में पूरा तालाब है, पूरा बाउंड्री कर रखी है।
बर्गर बर्गर का पेड़ है,
हाँ वो बरगद का पेड़ है उधर।
वो तो नाला दिख रहा है।
नहीं नहीं नाला नहीं है, पानी है। और ये है यहाँ पे देखो, यहाँ पे छतों पे भी बैठे हुए हैं सारे हैं।
क्या हुआ?
हाँ यहाँ पे सारी लेडीज योगा कर रही हैं, देखिए अच्छा लग रहा है।
हमें पानी भी होता होगा। ख्वाजा खिज़्र पार्क है,
तू उधर क्यों जा रहा है बेटा, उधर नहीं।
देखें यहाँ पे भी पानी होता है।
ये देखिए यहाँ पे धागे बांधे हुए हैं मन्नतों के। ये किसी की पहले मजार होगी मुझे लग रहा है पुराने ज़माने में। देखो यहाँ पे अरबिक में लिखा हुआ है।
हाँ, अरबिक का
हम्म
अरबिक का मतलब तो देखो यहाँ से रास्ता है ऊपर जाने का, या फिर ये इसके ऊपर ही चल लो। हम्म इसके ऊपर चले।
यहाँ पे फोटोग्राफी भी की जा रही है। देख
चलो
रुक जा, क्यों चलो।
मम्मी बोल रही पापा जा रहे हैं लगता है।
गाइस ये है खिर्ज पार्क और यहाँ शायद इसके अंदर दरगाह है, कोई मज़ार है, क्योंकि चप्पल खोल के जा रहे हैं काफ़ी लोग।
और गाइस गाइस
ये देखिए,
और हम गाइस अंदर भी जा सकते हैं, ऊपर ऊपर
और उठ पीछे की साइड से धागे बांधे हुए थे मन्नतों के। तो ये किसी की तो दरगाह है, क्योंकि पुराने ज़मानों ज़माने में ऐसी दरगाह हर छोटी छोटी हर जगह बनाई जाती थी।
देखा।
और उस साइड मेरे ख्याल से रेल रेल ट्रैक है, उधर से रेल जा रही है।
और गाइस और गाइस इसके ऊपर हम जा भी सकते हैं, पर हम जा नहीं रहे,
हाँ, इसकी छत पे जा सकते हैं, बट अलाउ होगा या नहीं होगा।
अलाउ नहीं है, अलाउ सब जा।
उसके अंदर सीढ़ियाँ हैं,
और यहाँ पे भी सीढ़ियाँ हैं, यहाँ से भी जा सकते हैं, पर घेर रखा है वो दो लोगों ने फ्री फायर के चक्कर में।
देखना पड़ेगा।
क्या लिखा है?
If I was smart, I'd find you a star, and we could be in love, lighting up the dark. But there's nothing I can do. I can never get to you. So I'm looking for a miracle. How can somebody be so beautiful? Yeah, it's only a dream. It's how I feel. You deserve better than me. You deserve better than me. You deserve better than me. If I was smart, I'd find you a star.
हाँ, ये है बरगद का पेड़। देखिए हम जा रहे हैं इधर तालाब की साइड। यहाँ पे तो सारा टूट फूट रखा है। तालाब है ये? नहीं तो अच्छा, ये ट्यूबवेल चला रखा है यहाँ पे।
देख ली।
अरे भैंसे नहा रही हैं, भाग रही हैं, देखो मस्ती कर रही है सारी भैंसें। पीपल का पेड़ है। उस साइड है तालाब, देखो आपको दिखाई दे रहा होगा, क्योंकि आगे से जाने का रास्ता नहीं दिख रहा ना, इसलिए हम लोग इधर खड़े हो गए हैं।
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think.
So guys हम लोग आ गए हैं इधर जैसे तैसे उबड़ खाबड़ रास्ते से। तो देखो
तालाब है, भैंस
ये है तालाब, कितनी सारी भैंसें हैं, बाप रे, मजा आ रहा है इनको तो। वो वहाँ पे बैठी है, देखो वो जो काला काला दिख रहा होगा आपको, सारी भैंसें हैं।
वो उधर जा रही है तैरते हुए।
ज्यादा गहरे नहीं है।
देखो यहाँ पर कांटे भी हो रहे हैं, ये मेरे पाँव में लग गया।
हम्म,
ये है पेड़ बरगद का, देखिए ये देखिए,
वो देखो वहीं पे बैठा हुआ है कोई तो,
हाँ वहाँ पर कीचड़ हो रहा है ना इसलिए।
उनको पता है ना।
ये इधर सब कचरा कर रखा है ना, ये इधर सारे टूट फूट हो रखे हैं ना, ऐसे ही तो रास्ता नहीं है जाने का अच्छे से।
हम्म, तेरे पैर में ऊपर
आराम से, पाँव में लग रहे हैं कांटे। कान्हा चला गया आगे, ये लड़का यहाँ पे मुंह धो रहा है। ये दे अच्छा लग रहा है, सारी भैंसें आ गई पानी पीने के लिए। बेटे कौन सा गांव है? जसवाड़ा। क्या ये देखो इसने पागल ने अपना पाँव भी वो, ये डॉगी यहाँ पे रखवाली कर रहे देखो।
डर भी नहीं लगा।
फिर पार्क के अंदर आ गए हम लोग अब। हम्म चलो इधर से चलते हैं।
आ गए।
ये देखिए कितना बड़ा है ये, अच्छा लग रहा है वैसे, पार्क अच्छा है ये, साफ सुथरा।
ये देखिए दोनों डॉगी देख, तीन तीनों पांच वो आ गए
छोटे छोटे डॉगीज के पपी खेलने पे लगे हुए हैं।
टाइगर।
Always be my night sky. You'll always be my night sky.
खिर्ज park. चलिए घर को चलते हैं, ठीक है।
बाय बोलते हैं।
मेरा कान्हा आया हुआ है मेरे साथ, खुशी नहीं आई है।
और कान्हा का पैर कट चुका है,
हाँ, कान्हा के पाँव में कांटा लग गया है और खून आ रहा है उसके पाँव से, है ना।
दो बार सेम जगह पे।
घर पे जाके दवाई लगानी पड़ेगी। अब आ जाओ, चलिए घर को चलते हैं। अलविदा खिर्ज पार्क,
अलविदा, आप कभी नहीं आएंगे?
आएंगे बाद में कभी। आ जाओ। ये है जैन। चलो चलो
अरे इधर तो कहीं वो रहती थी, नहीं तो आ गया।
चलो चलो।
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me.
तो फ्रेंड्स हम लोग आ गए घर पे। खुशी अभी तक सोई है।
बहुत सारी सोती है, पूरा दिन सोती रहती है, दिन में नहीं सोएगी ना।
वो बहुत स्कूल का काम करती है, आजकल गर्मी की छुट्टियां पड़ी हैं, वो फिर अपना स्कूल का काम करती है, जो हॉलीडेज होमवर्क मिला है उसको। गाइस हम लोग घूम के आए, जैसे कि आपने देखा खिर्ज पार्क जो कि सोनीपत में ही है, और
आप जा सकते हैं अगर आपको जाना है।
अगर आप यहाँ आसपास रहते हैं तो आप जा सकते हैं वहाँ पे। अच्छा है, खुला एरिया है, अच्छा लग रहा था जैसे कि आपने वीडियो में देखा। तो ये था खिर्ज पार्क। कान्हा जी हमारे साथ गए हुए थे।
और मैंने आइडिया दिया था
हाँ, और कान्हा ने वो गूगल पे सर्च किया था कि हमारे आसपास कोई ऐसा प्लेस है जहाँ हम घूम सकें, तो कान्हा ने वो सर्च करके निकाला, तो फिर हम गूगल के थ्रू वहाँ गए। नज़दीक ही था, ज़्यादा दूर नहीं था। जो वो मंदिर गए थे ना हम, बाबा धाम मंदिर, उसी के आसपास है ये वाला भी। तो अगर आपको जाना है तो आप जा सकते हैं, बहुत ही आसान है खिर्ज पार्क।
सब क्यों
तो आइए चलिए काम करते हैं।
काम नहीं किया, खुशी को उठाते हैं।
सब्जी मंडी के पास से गए।
गाइस आज नाश्ते में है पेनी पास्ता, तो ये है आज की डिश। गाइस ये देखो ये लड़के की हरकतें। हम लोग गए थे वहाँ घूमने के लिए और ये पैर पूरा यहाँ से छिला के ले आया है। ये देखो कांटों पे उलझ गया और सारा ये ब्लड ब्लड आ गया।
जंगल में भाग रहा था।
अभी दवाई लगाई है, पागल सा। जाओ दोनों आराम से जाना, बाय।
आ रहा हूँ।
गाइस टाइम हो गया साढ़े दस और मैं अभी तक वीडियो अपलोड नहीं कर पाई हूँ पिछली, पता नहीं क्या हो गया, वाईफाई काम नहीं कर रहा है और उसको कॉल भी करी वाईफाई वाले को, बट हुआ नहीं है। अब देखो कब तक अपलोड हो पाती है। तो वीडियो देर से अपलोड करने के लिए मैं सॉरी चाहती हूँ और नेक्स्ट टाइम से मैं ध्यान रखूँगी इस चीज़ का, क्योंकि वाईफाई काम नहीं कर रहा है ना। सो सॉरी। गाइस टाइम हो गया है साढ़े चार और अब जाके वाईफाई आया है। तो वैसे तो मैंने वीडियो अपलोड कर दी थी, बट चलिए तो चाय पीते हैं। आइए चाय बनाई है मैंने। कान्हा तो अभी सो रहा है, अभी इसको उठाती हूँ। खुशी उठ गई है और बिना वाईफाई के पता नहीं आज अजीब सा लग रहा था, जैसे सब कुछ रुक सा गया हो। आदत भी बड़ी गंदी चीज़ होती है ना किसी चीज़ की, किसी की भी हो, चाहे नेट की हो, टीवी की हो, किसी की भी हो, आदत बहुत बुरी होती है।
इतना मिलता जुलता एटी परसेंट वेरिफिकेशन है, ट्वेंटी परसेंट लोगों को फर्क पड़ता है।
चाय पीनी
Eighty percent verification is not enough, you know that. अगर इंक्वायरी बढ़ गई तो हम सब फंसे।
जा, पैर का ध्यान रखना। हाँ सो गाइस अभी हो रहा है टाइम साढ़े छः और मैं देखो ये हमारा सीढ़ी, ये हमारा सीढ़ियों की साइड है ना, तो यहाँ पे थोड़ा सा ऐसा हो रखा है ये, तो ये सारा मैं अभी ठीक करना चाहती हूँ। तो चलिए काम शुरू करते हैं, आइए। पता है यहाँ से छिपकलियाँ निकलेंगी बहुत सारी।
तो गाइस मैंने ऊपर की सफाई कर ली है, कम से कम एक घंटा लग गया ऊपर साफ सफाई करके। और अभी बज गए हैं आठ बज गए हैं। तो चलिए डिनर बनाते हैं। सब्जी तो बना ली है और अभी रोटी बनाते हैं। गाइस टाइम हो गया है साढ़े नौ और जैसे कि आपने आज देखा हम गए थे खिर्ज पार्क और फिर मैंने ऊपर की सफाई भी करी और अब जाके हो गया है डिनर कंप्लीट।
और कान्हा के पैर में भी लग गई।
हाँ, कान्हा के पाँव में भी वो कांटों से पूरा वो हो गया, निशान पड़ गए हैं, थोड़ा सा ब्लड वगैरह निकला, बट अभी ठीक है पहले से।
पंजे लग गए।
तो ये थी हमारी आज की वीडियो। हमारी आज की वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। जो हमारे चैनल पे नए हैं वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाएं और लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। मिलते हैं आपको जल्दी ही नेक्स्ट व्लॉग में। Thank you so much for watching.
Thank you so much for watching.
Bye bye.
Bye.